सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। देखिए, आज का टॉपिक है मैथमेटिक्स 11th class. NCERT नहीं बोलेंगे क्योंकि अभी एनसीईआरटी की कुछ नहीं बताने जा रहे, मैं समझाने जा रहा हूँ। इसमें लिखा हुआ है principleofmathematicalinduction. देखिए, वैसे तो इसको समझाने का बहुत गहरे से, से गीता उपदेश नहीं होता है कि अंदर तक जा करके समझाएं कि क्या इंडक्शन होता है। बस सिंपल सी भाषा दो लाइन में आपको मैं समझा देता हूँ। देखिए, कोई अगर फार्मूला, जैसे आपने कोई थ्योरम पढ़ी, आपने पाइथागोरस थ्योरम पढ़ी कि पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, वो कहती है किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में एक साइड होती है हाइपोटेन्यूज, एक साइड होती है बेस और एक साइड होती है परपेंडिकुलर। तो वो कहती है hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square. ये पाइथागोरस थ्योरम है, है ना। तो एक तो तरीका मेरा ये है कि इसको प्रूफ किया जाए थ्योरम के हिसाब से, आपने प्रूफ किया होगा इसमें टेंथ लेवल में, इसको प्रूफ किया जाए। तो प्रूफ करेंगे तो उसको डिडक्शन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डिडक्शन। यानी थ्योरम की तरीके से किसी चीज को प्रूफ करना वो कहलाता है डिडक्शन, डिडक्शन, ठीक है। और दूसरा ये होता है कि हम डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू एच की माने, डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू पी के लें और डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू बी के लें, और हम बार बार इसमें वैल्यू रख करके चेक करें कि भाई राइट एंगल ट्रायंगल में अगर ऐसी साइड्स हैं, भाई हम राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं, बहुत सारे बना लें, ठीक, मतलब 25 ट्रायंगल बना लें, तो 25 ट्रायंगल बना के, ज़्यादा हमने बता दिए क्योंकि ऐसे तो बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ। और वो ट्रायंगल बना के अलग अलग साइड मान लें, ठीक है। और जब आप बनाओगे राइट एंगल ट्रायंगल तो साइड मालूम होंगी ना आपको, तो ये सब साइड रख दें, एच रखें, पी रखें, बी रखें, और सब में L H S R H S equal हो जाए तो उसको कहते हैं इंडक्शन। यानी किसी चीज़ को कोई रिजल्ट लाने के लिए उसको प्रूफ करने के बजाय उसको चेक कर लें, कि चेक करके बता दें कि भाई चेक करने में सही है कि नहीं है, तो वो कहलाता है डिडक्शन, इंडक्शन, ठीक है। तो जैसे एक एग्जाम्पल एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि बहुत सारे टाइल्स लगे हुए हैं एक क्रम से, ऐसे ऐसे बहुत सारे टाइल्स खड़े कर दीजिएगा, ऐसे हम थ्री डी डायग्राम नहीं बना पाएंगे, ऐसे बहुत सारे ताश के पत्ते खड़े खड़े कर दीजिए, आप एक को धक्का मारिए, ये गिरेगा तो सबको गिरा देगा। कैसे मालूम होगा? आप चेक करो जा करके, हर एक पत्ते को देखो, ये गिरा, वो गिरा, वो गिरा, वो गिरा, पहुंच जा, हो गया इंडक्शन। सिंपल सी बात है, किसी फार्मूले को प्रूफ करने की बजाय अगर उसको आप वेरीफाई कर देते हैं, ठीक है, कोई स्टेटमेंट अगर आपको दिया हुआ है वो स्टेटमेंट वेरीफाई कर देते हैं, वेरीफाई कर दें, प्रूफ नहीं हमने कहा, वेरीफाई कर देते हैं, उसको मैथमेटिकल इंडक्शन कहते हैं, ठीक है। अच्छा, स्टेटमेंट क्या होता है? अभी मैथमेटिकल रीजनिंग पढ़ाई जाएगी तो वहां आपको समझाया जाएगा। देखो स्टेटमेंट क्या चीज होती है, तो बस इतने हम बता रहे हैं। इंडक्शन का मतलब होता है किसी फार्मूले को वेरीफाई करना, दैट्स ऑल। डिडक्शन का मतलब होता है प्रूफ करके लाओ, है ना। जैसे मैं कहूँ भाई स्टेटमेंट क्या होता है, तो स्टेटमेंट का मतलब देखिए, ऐसी कोई कही गई बात जो या तो सही हो या तो गलत हो। जैसे मैंने कहा sun rises in east, it is correct. जिससे भी कहोगे भैया राइजेज इन ईस्ट, बोले हाँ ईस्ट, हाँ अच्छा, ऐसा नहीं है, कहेगा हाँ बात सही है, तो it is correct, it is true, always true, universal truth. तो ये स्टेटमेंट है, ठीक है। मैं आपसे कहूं कि two plus two is equal to four, तो ये भी एक स्टेटमेंट है, इसको मैथमेटिकल स्टेटमेंट कहते हैं। It is always true. तो जो ऑलवेज ट्रू हो या ऑलवेज फॉल्स हो, जैसे मैं कहूं कि sun sets in the direction of north, जो सन होता है वो नॉर्थ डायरेक्शन में सेट होता है, अस्त होता है, तो कहेंगे हाँ हाँ वो सत्रह तारीख को तो होता हुआ था, अठारह को तो नहीं हुआ था, ऐसा थोड़ी है, वो तो हमेशा वेस्ट में जाता है। तो यानी कि ये स्टेटमेंट हमेशा गलत है। <coughs> जो चीज़ हमेशा सही हो या हमेशा गलत हो उसको स्टेटमेंट कहते हैं। और मैथमेटिकल अगर कोई स्टेटमेंट लिखा है तो उसको हम मैथमेटिकल स्टेटमेंट कहते हैं, ठीक है। तो कोई भी मैथमेटिकल स्टेटमेंट अगर लिखा होगा तो वो स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, तो या तो उस स्टेटमेंट को प्रूफ करके दिखाओ, तो प्रूफ करोगे तो डिडक्शन होगा, या वेरीफाई करके दिखाओ तो उसको इंडक्शन कहते हैं, ठीक है। अब वेरीफाई करते कैसे हैं जरा समझने की कोशिश करो। इस स्टेटमेंट को वेरीफाई कैसे किया जाता है इसको समझने की कोशिश करिए, एक मिनट। तो हमने आपको एक सिंपल भाषा में बता दिया कि किसी फार्मूले को अगर प्रूफ करते हो, जैसे थ्योरम प्रूफ होती है वो डिडक्शन होता है, वेरीफाई करते हो उसे इंडक्शन कहते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, मैंने एक एग्जांपल लिया कि भाई एक फार्मूला है, ये एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, क्योंकि यहाँ पर स्टेटमेंट मैथमेटिकल लिए जाएंगे। One plus two plus three plus four up to N, इसका प्रूफ होता है, इसका रिजल्ट आता है N N plus one by two, ये एक स्टेटमेंट है। अब भाई सिंपल सी बात, अब आप कहेंगे साहब स्टेटमेंट कैसे, आपने कहा भाई यह दो ही चीज़ें हो सकती है ना मैथमेटिक्स में। भाई मैथमेटिक्स में जो चीज़ कही जाती है वो स्टेटमेंट ही होती है। क्यों? क्योंकि उसमें दो ही पॉसिबिलिटीज हैं, either that is true और that is false. ये ट्रू है या फॉल्स है जो भी है। तो अगर मैं कहूँ इसको आप मैथमेटिकल इंडक्शन से प्रूफ करिए, तो डिडक्शन क्या होता है? देखो डिडक्शन में अगर ध्यान से इसको देखें तो ये आपका अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है। अपने सीबीएसई बोर्ड में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन थी टेंथ क्लास में, आईएससी बोर्ड में भी थी, ठीक है, आ, अभी एलेवेंथ में आएगी आएगी। तो ये एपी है, एपी का फर्स्ट टर्म क्या है, यानी ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, इसका फर्स्ट टर्म क्या है, वन है, और कॉमन डिफरेंस क्या है, वन है, और नंबर ऑफ टर्म्स कितना, एन है, और एन टर्म का सम का एपी में फार्मूला होता है N by two, two A plus N minus one into D, ये फार्मूला होता है। तो N by two, two A बोले तो one plus N minus one, D बोले तो वन, तो ये आएगा N by two, two plus N minus one, ये आएगा एन प्लस वन, तो N N plus one by two आया। हमने क्या किया, हमने कहा भाई ये प्रूफ कर दिया हमने, तो प्रूफ करने का मतलब ये कौन सा प्रोसेस अप्लाई किया, इसे आपने डिड्यूस किया इसको, इसको कहा गया डिडक्शन। लेकिन हमसे क्या कहा गया, mathematical induction. तो इंडक्शन का तरीका जरा समझिएगा, थोड़ा सा टेक्निकल तरीका है, ठीक है। हम ये नहीं कह रहे टफ है, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको बहुत बहुत तरीके से समझ में आ जाए। देखो हमने कहा इंडक्शन में आप वेरीफाई करेंगे कि ये n की हर वैल्यू के लिए सही है। तो हमने कहा ठीक है भैया, n is equal to one के लिए चेक करो। तो आप कैसे चेक करेंगे, एल एच एस में वन का मतलब समझिएगा, कुछ टीचर बताते हैं कि यहाँ n की जगह वन रख दो, ये गलत है। वन का मतलब एक टर्म, इसका एक टर्म ले लो, तो एल एच एस की वैल्यू क्या आएगी, वन, एक ही टर्म तो ले रहे हो ना। और जब आर एच एस को चेक करोगे, एन को वन रखो तो आएगा one, one plus one by two, यानी one into two by two, देखो वन आ गया। तो आपने क्या देखा कि L H S is equal to R H S हो गया। तो आप कहेंगे इसका मतलब भाई ये वन के लिए तो सही है, चलिए टू के लिए सही कर लेते हैं, एन को टू ले लेते हैं। टू लेने से क्या करेंगे, दो स्टेप लेंगे। अगर आप इसकी जगह टू रखोगे तो टू ही आएगा ना, n is equal to two मतलब दो स्टेप, तो आप दो स्टेप ले लो, तो एल एच एस की वैल्यू क्या आएगी, वन प्लस टू बोले तो थ्री। आर एच एस की वैल्यू क्या आएगी, two, two plus one by two, two two cut गया थ्री। आप क्या देखा आपने, L H S is equal to R H S सही है। आपने कहा टू के लिए भी सही है, आपने कहा थ्री ले लेते हैं, तो आपने एन को थ्री रख दिया। एल एच एस में क्या आएगा, तो तीन स्टेप ले लो, one plus two plus three छः आएगा। आर एच एस में क्या आएगा, रखो यहां पर three, three into three plus one by two, तो three into four by two, three into two छः आएगा। आपने क्या देखा, L H S equal to R H S. तो आपने कहा भाई ये जो स्टेटमेंट है ना, ये वन के लिए भी सही है, टू के लिए भी सही है, थ्री के लिए भी सही है, यानी कि एन की हर वैल्यू के लिए सही है। हम कहा नहीं भैया फोर्टी फाइव के लिए सही नहीं है। तो क्या करोगे आप, फोर्टी फाइव तक चेक करोगे। आपने कहा ठीक है हमारे पास तीन घंटे समय है, यही क्वेश्चन हमको आता है, हम फिफ्टी तक चेक कर लेंगे। आपको एन को फिफ्टी ले, ले लिया आपने, यहाँ के पचास टर्म लिए, वहाँ पचास रखा, आपने कहा सही तो है भाई, हमने कहा नहीं सिक्सटी पे गलत है। कहाँ तक चेक करोगे? तो इसको चेक करने का तरीका क्या होता है, देखो ध्यान से, जरा ध्यान से समझिएगा, सावधान। देखो तो इस तरीके से वन टू थ्री सबके लिए नहीं चेक किया जाता है, इसमें तीन बैरियर बनाए जाते हैं। इसे गाड़ी चेक करनी होती ना, तीन बैरियर।
बैरियर वन पे आप क्या कहेंगे, ये इसको मैथमेटिकल स्टेटमेंट, इसका नाम पी एन लिख सकते हैं, ठीक है। ये P N is equal to नहीं है, कुछ नाम दोगे ना उसको तो पी एन लिख दो, ना लिखो जरूरी नहीं नाम दो इसको, नहीं नाम दे रहे हैं, चलो देना चाहो तो दे दो। देखो पहला स्टेप क्या करेंगे आप, स्टेप वन में आप n is equal to one के लिए इसको प्रूफ करेंगे कि भाई ये statement n is equal to one के लिए सही है या नहीं है, ठीक है। तो for n is equal to one ये स्टेटमेंट आपका वन है, इसको प्रूफ करना है, ध्यान रखिए, ठीक है। n is equal to one के लिए एल एच एस क्या आएगा, एल एच एस वन आएगा, एक स्टेप लोगे। आर एच एस क्या आएगा, आर एच आएगा one, one plus one by two, ये भी वन आएगा। तो आप क्या कहेंगे भाई L H S is equal to R H S, इसका मतलब क्या हो गया, so given statement is true, statement is true for n is equal to one, यानी ये statement n is equal to one के लिए सही है, ये आपने प्रूफ किया, दिया नहीं है, ये प्रूफ किया आपने, ठीक है। तो हमने तीन बैरियर बनाए हैं, एक हमने n को वन बैरियर बनाया, अब वन टू थ्री फोर पर नहीं जाएँगे, एक हमने रास्ते में कोई एक वैल्यू ले ली n की, k, k ले ली, r ले लिया, जो भी ले लो, और इस पर हमने मान लिया सही है, प्रूफ नहीं किया, हमने कहा सही है, ठीक है, वेरीफाई कर रहा, और इसकी हेल्प से जस्ट इसके बाद वाले बैरियर पे, जस्ट इसके बाद वाली वैल्यू पे चेक कर लिया उसको। वैसे कोई गाड़ी चेक करनी होती ना, तीन नाके बनाए, नाका होता, नाका कहते हैं उसको, बैरियर। पहले बैरियर पे गाड़ी चेक की गई, सब कुछ ओके है। सेकेंड बैरियर जो के वाला है उस पर मान लिया गया कि गाड़ी में सब कुछ ओके है, उसको पास कर दिया गया। इसके जस्ट बाद वाला वो जो होगा उसको के वाले से पूछेगा सी सही है, उसकी इंफॉर्मेशन के आधार पे वो चेक करेगा, अगर सही है तो सही है, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जरा सावधान, थोड़ा टेक्निकल है, ध्यान समझिएगा। तो वन के लिए हमने इसको प्रूफ कर दिया। स्टेप टू में क्या करना है, हम मान लेंगे कि सपोज करिए जो स्टेटमेंट है ना वो n is equal to k के लिए सही है। Let statement one, statement one is true for n is equal to k, let कर लिया हमने, उस बैरियर में इसको वेरीफाई नहीं करेंगे, तो यानी एल एच एस में n की value k is equal to R H S में n की वैल्यू k हम सही मान लेंगे, तो यानी यहाँ k step लिखे जाएँगे। तो ये क्या आएगा, one plus two plus three up to k, इधर क्या आएगा k, k plus one by two.
ये क्वेश्चन नंबर टू, समझ में आई बात? यानी इस बैरियर पे हमने इस स्टेटमेंट को चेक नहीं किया है, हमने मान लिया है सही है, पार कर दिया, ठीक है। अब स्टेप थ्री जो है वो चेक किया जाएगा, काहे के लिए, for n is equal to k plus one, जिस जस्ट इसके बाद के लिए। तरीका देखिए क्या होता है। तरीका ये होता है, इसके लेफ्ट हैंड साइड में n को k प्लस वन मान के रखिए, है ना, और राइट हैंड साइड में अपने आप k प्लस वन आ जाना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इसका लेफ्ट हैंड साइड लेंगे n is equal to k plus one के लिए, और इस बैरियर का इस्तेमाल भी करना है, ठीक है। तो आप लिखेंगे taking L H S of statement one, statement one for n is equal to k plus one, मतलब k के जस्ट बाद वाला बैरियर हमने k प्लस वन के लिए इस स्टेटमेंट को लिया, ठीक है। अब यहाँ जगह नहीं है क्योंकि राइटिंग गंदी, इसलिए बड़ा बड़ा लिखते हैं हम, जिससे साफ साफ बच्चों को दिखाई पड़े। तो हमने एल एच एस क्यों लिया है, आर एच एस में क्या आना चाहिए भाई? अगर n को k प्लस वन लिखेंगे आर एच एस में अगर, तो यहाँ रखोगे n को k प्लस वन तो यहाँ k प्लस वन आएगा, यहाँ पर रखोगे तो यहाँ k प्लस टू आएगा, तो ये आना चाहिए आपको। अगर ये आ जाएगा तो आप कहोगे सही है। तो आपने इसका एल एच एस लिया, n को k प्लस वन लिखो, तो ये क्या आएगा, आएगा one plus two plus three plus four, last में क्या आएगा k प्लस वन। इसके पहले स्टेप कौन सा आएगा, हमेशा पहले वाला स्टेप लिखा जाएगा, क्योंकि सब इसके पहले का नाका ये है ना, ये बैरियर है, इसने चेक किया था। चेक कैसे किया था, ओरल चेक किया था, सही है, जाओ गाड़ी में कुछ इलीगल नहीं है, ठीक है। तो आप इसके पहले कौन से स्टेप आएगा, अरे के आएगा भाई, सिंपल सी बात है, इधर से जा रहे हो एक एक बढ़ रहा है तो उल्टा हो गया, एक घट जाएगा। अब जरा इसकी वैल्यू देखो, one plus two plus three plus four up to k, क्या लिखा है, इसको यूज कर दो, using equation two, using equation two कैसे यूज करोगे, जहां one plus two plus three up to k है वहां क्या लिखोगे, k k plus one by two, तो यहां रख दो उठा करके। तो जब इसको यूज करोगे तो ये क्या आ जाएगा, आएगा k k plus one by two और प्लस के प्लस वन। भाई आपने इसके पहले स्टेप में जो पहले वाला बैरियर था उसकी इंफॉर्मेशन को यूज कर लिया, ठीक है। अब आप यहाँ पर k k plus one common ले लो, तो यहाँ क्या बचेगा, k upon two plus one, LCM ले लो तो k plus one k plus two upon two. ये बताइए अगर मैं राइट हैंड साइड में n को k प्लस वन लिखता तो रिजल्ट क्या आता, ये यही तो रिजल्ट आ रहा है, यानी ये is equal to R H S. क्या मैंने इससे वेरीफाई नहीं किया? किया। इसके पहले वाले बैरियर ने वेरीफाई नहीं किया था, लेकिन उसकी इंफॉर्मेशन के आधार पे हम हमने इसको वेरीफाई किया, इट इज ट्रू। तो आप लिखेंगे it is true for n is equal to k plus 1. So given statement is true. So given statement is true for n is equal to, for all the values of n, for all the values of n. समझ में आई बात? यानी कि कोई भी स्टेटमेंट n की हर वैल्यू के लिए सही है, सॉरी ये गिवन स्टेटमेंट। तो ये होता है principleofmathematicalinduction. मतलब ये एक तरीके से बहुत, अब जो इसका एक और एप्लीकेशन मैं बता दूं, समझ में आ गया होगा ना, ठीक है भाई। आप कहेंगे इस क्या ज़रूरत है भाई, एपी में दिया हुआ है और एपी, अ, का वाला फार्मूला मालूम है, N by two, two A plus N minus one two D. मान लिया हमने बहुत सारी सीरीज होती हैं भाई, हमारे पास सीरीजेज बहुत सारी होती हैं, A to, E to power X, A to power X, A P, G P, H P, sigma N, sigma N square, sigma N cube, बहुत सारी सीरीज हैं। हमने ढूंढ ढांड करके 20-25 सीरीजेस लिख दी यहाँ पर एन, एन टर्म्स, और आपसे कहा वेरीफाई करो ये सही है गलत है। तो कहाँ तक आप प्रूफ करोगे भाई? आपको प्रूफ का एक तरीका होता है ना, तो यहाँ पर तरीका नहीं करना है आपको, केवल एन की वैल्यू 1 पे तीन बैरियर बना लेना है। 1 पे आप चेक करोगे कि L H S R H S same है, हो गया। के पे आप मान लोगे सही है, प्रूफ नहीं करना है, वो वेरीफाई हो गया कि सही है, और बाद में उसकी इंफॉर्मेशन के आधार पर इसके जस्ट बाद वाले पे चेक करोगे, ठीक है। जैसे मैं एक और क्वेश्चन लेता हूं, जैसे हम एक और एग्जांपल ले लें, ये जीपी है, जीपी ये एन माइनस वन होगा, है ना, A, A R, A R square, A R power N minus one, ये सम का फार्मूला होता है जीपी का। तो या तो जीपी के सम का फार्मूला लगाइए और फार्मूला लगा के वेरीफाई करिए इसको, ये सॉरी प्रूफ करिए। दूसरा तरीका क्या होता है, स्टेप 1 में क्या करना पड़ेगा, पहले for N is equal to 1 लेंगे, तो इक्वेशन 1 देखो, बाई इक्वेशन 1 इसका एल एच एस क्या आएगा, एल एच एस ए आ जाएगा, और जब आर एच एस में आप एन को 1 लिखोगे तो क्या आएगा, A R minus one upon R minus one is equal to A. तो आपने क्या देखा कि L H S is equal to R H S. So given statement is true, लिखेंगे so given statement is true, given statement, statement is true for n is equal to 1। ये हमने प्रूफ किया है, ठीक है, अपने आप नहीं आ गया है, हम प्रूफ करके लाए हैं। ये स्टेप 1 हो गया। फिर हमने क्या कहा स्टेप 2 के लिए, स्टेप 2 के लिए हमने कहा कि भाई ये जो स्टेटमेंट है वो n is equal to K के लिए सही है। तो स्टेप 2 पे हमने क्या किया, कि let given statement, given statement is true for n is equal to k, सही है। तो आप n को k रख दो LHS में और वो RHS के इक्वल हो जाएगा। तो k कैसे रखते हैं, k स्टेप्स लिखते हैं पूरे, तो ये क्या बन जाएगा, a plus a r plus a r square up to a r to power k minus one is equal to a r to power k minus one upon r minus one. ये टू हो गया। स्टेप थ्री क्या होता है, हमने कहा था स्टेप थ्री के लिए आप n को k प्लस वन लिख दीजिएगा, for n is equal to k plus one. ये चेक करेंगे हम इनकी इंफॉर्मेशन के हिसाब से, ठीक है। तो हम LHS ले लेंगे और n को k प्लस वन लिख देंगे, ठीक है। Taking LHS, taking LHS of one, किसके लिए, n is equal to k plus one के लिए ले लेते हैं। क्या आ जाएगा ये, तो ये आ जाएगा a plus a r plus a r square up to, देखो जब n को k प्लस वन लिखोगे तो ये क्या बन जाएगा, a r to power k बन जाएगा ना भाई, k plus one minus one. मतलब उधर क्या आना चाहिए, उधर आना चाहिए a r to power k plus one minus one upon r minus one. ये प्रूफ करके लाना पड़ेगा। अच्छा, चूंकि हमें इंफॉर्मेशन तो इनकी चाहिए तो हम इसके पहले का स्टेप लिखेंगे। तो आप देख रहे हो हर स्टेप में ए आ रहा है तो इसके पहले भी ए आएगा और आर की पावर ए कम हो जाएगी। अब ध्यान से देखिए, यहां से लेकर के यहां तक और यहां से लेकर के यहां तक सेम है, तो इसको यूज कर दो, यूजिंग इक्वेशन टू यूज कर दो, तो क्या आएगा, a r to power k minus one upon r minus one plus a r to power k. ये एलसीएम ले लिया जाए, ब्रैकेट खोल दिया जाए, है ना। तो ये एलसीएम अगले स्टेप में लेते हैं, इसको रब कर देते हैं, जगह चूंकि बहुत ज़्यादा हम इस्तेमाल करते हैं। देखो यहाँ से हमने ऐसा किया कि ए बाहर निकाल लिया, ठीक है, और यहाँ पर आर माइनस वन ले लिया एलसीएम, तो यहाँ हो गया r to power k minus one और plus r minus one multiplied by r to power k. अब ब्रैकेट खोल दो उठा करके, ए ये आएगा r to power k minus one minus plus, जब are to power के ब्रैकेट के अंदर जाएगा तो क्या बन जाएगा, r to power k plus one minus r to power k upon r minus one. ये कट गया तो ये क्या आ गया है, a r to power k plus one minus one upon r minus one. अगर मैं एन को के प्लस वन लिखता तो यही आपका आर एच एस आता कि नहीं आता। तो आपने क्या दिखा, आपने कहा कि ये स्टेटमेंट सही है किसके लिए, n is equal to k plus one के लिए। So given statement is true, given statement is true for n is equal to k plus 1, so it is true for all the values of n. It is true for all the values of n, all the values of n. हमने एक्चुअली में क्या किया है कि 1 2 3 4 5 6 20 तक नहीं चेक किया, हमने रेंडमली जाके के, के को देखा और उसके जस्ट बाद वाले चेक कर लिया, ठीक है। तो ये सब वैल्यू के लिए सही हो गया। तो ये मैथमेटिकल इंडक्शन का एक ब्रीफ थ्योरी है, हमने बहुत डिटेल में डेफिनेशन नहीं बताई है। सिंपल सी बात है, किसी स्टेटमेंट को वेरीफाई करना, प्रूफ नहीं करना, क्योंकि प्रूफ में मेथड मालूम होना चाहिए। यहाँ किसी को मेथड ना भी मालूम हो, उस स्टूडेंट को बता दो ये स्टेप है, सब प्रूफ कर ले जाएगा, ठीक है। तो next video I will discuss the NCERT questions. हम आर डी शर्मा के भी, अ, वीडियो बना रहे हैं, धीरे धीरे अपलोड भी कर रहे हैं। आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, आपके लिए बेनिफिशियल होगा। राइटिंग गंदी है लेकिन कंटेंट अच्छा रहेगा। Good night.